आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question is given that a part of a closed circuit shown in figure find potential difference between A and B, यानी कि V A minus V B की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और यहाँ पे फोर ऑप्शंस हम लोग को गिवन है और इस तरह से हमें सर्किट दिया गया है। तो इस सर्किट में क्या हो रहा है, अगर हम लोग देखें तो यहाँ से करंट एंटर कर रही है फिफ्टीन मिली एम्पियर की, जो कि पाँच kilo five kilo ohm resistor से होते हुए ये five kilo ohm resistor and ten kilo ohm resistor से फिर होते हुए हमारे पास यहाँ पे टेन किलो ओम रजिस्टर पे आती है। तो ये पॉइंट ए हो गया और ये बी। तो यहाँ पे हम लोग को potential difference फाइंड आउट करना है। तो पहले इस सर्किट को हम लोग रिजॉल्व आउट करेंगे। तो इसके लिए हम लोग देख रहे हैं कि ten kilo ohm five kilo ohm एक दूसरे से पैरेलली कनेक्टेड है, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा इसे आर पी से अगर डिनोट कर दे तो ये कितना हो जाएगा, पैरेलल में है तो ten kilo ohm into five kilo ohm divided by ten kilo ohm plus five kilo ohm means fifteen kilo ohm. तो यहाँ से फिर हमारे पास हो जाएगा, उसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव से एक बार में और ये फाइव से थ्री टाइम्स में, मतलब कि हमारे पास यहाँ पे जो पैरेलल में रेजिस्टेंस मिल रहा है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, equivalent resistance ten by three kilo ohm में हम लोग को वैल्यू जो है मिल जाएगी। अब ये हमें किलो ओम में वैल्यू मिल गई तो इस सर्किट को हम लोग और रिजॉल्व आउट करेंगे तो हमारे पास सर्किट कुछ इस तरह से हो जाएगा। यहाँ पे फाइव किलो ओम, फिर यहाँ पे ten by three kilo ohm, फिर यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा टेन किलो ओम। इस तरह से हमें वैल्यू मिलेगी और ये पॉइंट ये है और ये पॉइंट बी हो गया, ठीक है। तो ये हमारे पास कितना हो गया, फाइव किलो ओम और ये हो जाएगा ten by three kilo ohm और यहाँ पे फिर हमारे पास हो जाएगा टेन किलो ओम की वैल्यू, ठीक है। और यहाँ पे फिफ्टीन मिली एम्पियर का जो करंट है वो फ्लो हो रहा है। तो हम लोग इसमें टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर लेते हैं, आर रिक्वायर्ड की जो वैल्यू होगी या फिर आर इक्विवेलेंट। तो ये तीनों ही या करंट इस तरह से सेम करंट ही फ्लो होगा, मीन्स ये तीनों क्या श्रेणी में हो जाएंगे, सीरीज फॉर्म में हो जाएंगे, ठीक है। सीरीज फॉर्म में होंगे तो यहाँ पे इनको हम लोग ऐड करेंगे तो हो जाएगा five kilo ohm plus ten by three kilo ohm plus यहाँ पे हो जाएगा टेन किलो ओम और ये हो जाएगा आर इक्विवेलेंट की वैल्यू। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे वैल्यू ऑलमोस्ट हो जाती है fifty five by three kilo ohm हम लोग को मिल जाएगा रिक्वायर्ड जो वैल्यू है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, फिफ्टी फाइव किलो ओम की वैल्यू हम लोग को मिलेगी यहाँ पे। अब यहाँ पे potential difference फाइंड आउट करेंगे V A minus V B, तो ये हमारे पास इक्वल हो जाएगा जो करंट फ्लो हो रहा है I and are equivalent. अब हम लोग यहाँ पे वैल्यू को पुट कर देंगे तो देखिए हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा current fifteen milli ampere, fifteen into ten to the power minus three into equivalent resistance fifty five by three and kilo ohm, तो किलो मीन्स होता है ten to the power plus three. तो यहाँ से ten to the power minus three and ten to the power plus three cancel out हो जाएगा थ्री से ये वन टाइम में एंड थ्री से ये फाइव टाइम में। फाइव इंटू डबल फाइव हम लोग यहाँ पे कर देंगे मीन्स फिफ्टी फाइव तो हम लोग को यहाँ पे वैल्यू जो मिलेगी वो हो जाती है टू सेवेंटी फाइव वोल्ट हम लोग को मिलेगी। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग अपने ऑप्शन में आएँगे। ऑप्शन ए गिवन है two seventy five volt correct answer है। Option B two fifty volt wrong हो जाएगा। ऑप्शन सी थ्री हंड्रेड वोल्ट ये भी रॉन्ग है। Option D two twenty five volt ये भी रॉन्ग है। मीन्स करेक्ट आंसर जो है हमारा ए ऑप्शन होगा। Thank.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।